छत्तीसगढ़ में एक बार फिर शराबबंदी मामला तूल पकड़ता जा रहा है। कांग्रेस के वरिष्ठ विधायक सत्यनारायण शर्मा ने इस मुद्दे को हवा दी, जिसको लेकर सत्यनारायण शर्मा का हाल ही में बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ में भाजपा के लिए शराबबंदी मुद्दा हो सकता है, लेकिन जनता के लिए मुद्दा नहीं है। यदि भाजपा को लगता है कि यह मुद्दा है तो सर्वे करा लिया जाए। उन्होंने कहा कि यहाँ भाजपा की सरकार है, वहाँ शराबबंदी नहीं कर पा रहे हैं और छत्तीसगढ़ में इसे मुद्दा बना रहे हैं। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह ने भी शराबबंदी को लेकर सरकार पर जोरदार हमला बोला। उन्होंने कहा कि आप लोगों ने शराबबंदी का वादा किया था, लेकिन शराबबंदी नहीं की गई। यही वजह है कि अब भाजपा गंगा जल के सम्मान में भाजपा मैदान में आंदोलन चलाने जा रही है। इसके जरिए सरकार को आईना दिखाने का प्रयास किया जाएगा। आपको बता दें कि कांग्रेस ने भी भाजपा के आरोपों पर पलटवार किया। कांग्रेस का कहना है कि शराबबंदी नोटबंदी की तर्ज पर रातों रात नहीं की जा सकती, इसकी रायशुमारी के बाद इस पर निर्णय लिया जाएगा। इसके साथ ही आइए सुनते हैं महिला कांग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष फूलो देवी नेताम ने क्या कुछ कहा।
सामाजिक समाज समस्या है। शराब की एक शराबबंदी एक सामाजिक समस्या है। सभी राजनीतिक दल के लोग बैठ करके चर्चा करेंगे, एक मत से जो फैसला होगा वो फैसला सर्वमान्य होता है। फिर सामाजिक समिति भी है, सामाजिक समिति सामाजिक नेता है उसमें, राजनीतिक समिति प्रशासनिक समिति है।
मुझे लगता है कि इनको आईना दिखाने का काम है और ये बताने का काम है कि महिलाएं शराबबंदी का इंतजार कर रही हैं, नवयुवक बेरोजगारी भत्ता की बात कर रहे हैं, किसान दो साल के बोनस की बात कर रहे हैं, बेरोजगार बेरोजगार और दैनिक वेतन भोगी कर्मचारी, संविदा कर्मचारी इस बात का इंतजार है कि जो चुनावी घोषणा पत्र में उन्होंने सबको स्थायी करने का कहा था वो वादा कहाँ चला गया। ऐसे ढेर।
महिला कांग्रेस ने शराबबंदी को लेके इस मुद्दे को उठाए थे और कांग्रेस भी सरकार बनने के बाद शराबबंदी करेगी। निश्चित तौर पर हम विश्वास के साथ कहते हैं कि ये शराबबंदी होगी।